To EDUCATIONAL INSIGHT. दोस्तों, अगर आप उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन किसी भी परिषदीय विद्यालय में बतौर शिक्षक शिक्षिका भाई बहन हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव होने जा रहा है। दोस्तों, शैक्षिक सत्र 2022-23 का आगाज हो चुका है। नव प्रवेशी छात्र आपके विद्यालय में आ रहे हैं। कुछ बातें ऐसी हैं जो जिज्ञासु मन को परेशान कर सकती हैं, जैसे कि आधार कार्ड में बच्चे के नाम, यानी आधार कार्ड पे जो भी चीज़ें मेंशन होती हैं वो इंग्लिश में होती हैं। स्पेलिंग मिस्टेक अगर आप पाते हैं, यानी स्कूल का जो स्कूल रजिस्ट्रेशन रजिस्टर है उस पे आपने हिंदी में जो भी प्रविष्टियां हैं की हैं और आधार कार्ड जो बच्चों के अभिभावक लेके आते हैं उस पे प्रविष्टियां कुछ दूसरे तरीके की हैं, तो ये आप परेशान हो सकते हैं। इसका समाधान क्या है? ऐसे ही कुछ प्रश्न हैं जिनके समाधान हैं। आते हैं, हम प्रश्नों की श्रृंखला आपके सामने रखते हैं। ये प्रश्न हर एक उस शिक्षक को परेशान कर सकते हैं जो नए बच्चों का एडमिशन कर रहे होते हैं। चूँकि प्रेरणा पोर्टल पे अब आपको एडमिशन बच्चों का दिखाना होता है, क्योंकि डायरेक्ट बेनिफिशियरी ट्रांसफ़र के थ्रू जो बच्चों का स्कूल बैग है, बच्चों का यूनिफॉर्म है, बच्चों के शूज़ एंड सॉक्स हैं, बच्चों के लिए जो बैग है या बच्चों को जो स्वेटर का पैसा है, वो सब के सब पैसा DBT के माध्यम से अभिभावकों को दोस्तों मिलना होता है। ऐसी स्थिति में आप बिल्कुल कोई ऐसी गलती ना करें जिससे कोई भी बच्चा इन सब लाभ से वंचित रह सके। तो आते हैं, हम पहले प्रश्न रखेंगे और प्रश्न के क्रम में उसका उत्तर भी दोस्तों आपको इसी वीडियो में देने जा रहे हैं। तो दोस्तों बिना देर किए आते हैं, शुरुआत करते हैं। प्रेरणा पोर्टल पर बच्चों के रजिस्ट्रेशन यानी DBT संबंधित वर्ष 2022-23 में आपकी जिज्ञासाओं का हल है। ये फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है। ये ऐसे प्रश्न हैं जो हर एक शिक्षक शिक्षिका भाई बहन के जहन में आते हैं जब वो एडमिशन कर रहा होता है। जैसे समस्या एक पहली ये आती है कि आपके अनुसार स्पेलिंग अलग होनी चाहिए, ठीक है, कैसी स्पेलिंग अलग होनी चाहिए भाई? आधार में अलग है। जैसे छवि कोई बच्ची है कि स्पेलिंग आधार कार्ड में C H A Y C H A V I है, सॉरी छवि नाम की बच्ची है, C H A V I है, जबकि आपके अनुसार ये सही नहीं है। यानी आपने स्टूडेंट एनरोलमेंट रजिस्टर में, एस आर रजिस्टर में हिंदी में लिख रखे हैं। तो इसका समाधान क्या है? स्पेलिंग त्रुटि से कोई समस्या नहीं, ठीक है। स्पेलिंग का कोई एरर अगर आपके आ रहा है कोई समस्या नहीं है। एसआर रजिस्टर में नाम हिंदी में लिखा जाता है, जबकि आधार सत्यापन हेतु नाम इंग्लिश में भरा जाना है। इसलिए जैसी स्पेलिंग आधार कार्ड में है वैसी स्पेलिंग ही सत्यापन के समय प्रेरणा पोर्टल पर आपको अंकित करनी है। चलिए दूसरी समस्या को हैंडल करते हैं। दूसरी समस्या ये है दोस्तों कि एसआर रजिस्टर में बच्चे की कक्षा अनुसार या वास्तविक या सही उम्र दर्ज है, जबकि आधार में उम्र बहुत कम या ज़्यादा है। आधार में फ्लैक्चुएशन मिलता है, आधार में हो सकता है क्लरिकल मिस्टेक हो जाए, जो आधार कार्ड बना रहा है वही उससे ही गलती हो सकती है। एसआर रजिस्टर में जन्म तिथि कुछ है और आधार कार्ड में कुछ है, तो समाधान इसका क्या है? इसका समाधान ये है कि एसआर रजिस्टर में आपको कोई कटिंग या ओवर राइटिंग नहीं करनी। ये विद्यालय अभिलेख है, इसी को आप दुरुस्त करना ना शुरू कर दीजिए कि आधार कार्ड में जो भी जन्म तिथि है उसी को उसमें आप ओवर राइटिंग करना शुरू कर दें या कटिंग करना शुरू कर दें। बिल्कुल आपको ऐसे नहीं करने हैं। यदि बच्चे की जन्म तिथि, नाम, माता पिता का नाम आदि विवरण आधार कार्ड में गलत है तो बीआरसी या अन्य आधार केंद्र पर उपलब्ध आधार किट्स के माध्यम से आधार में जन्म तिथि आदि विवरण संशोधित कराएँ। दोस्तों, बीआरसी जो केंद्र है वहाँ पे आधार मशीनें जो है सरकार ने लगा रखी हैं। वहाँ पे प्रत्येक बच्चे का नाम या उसके जन्म तिथि या माता पिता के नाम में कोई मिस्टेक हो तो वहाँ पे आप मॉडिफाई करवा सकते हैं या अभिभावक को कह सकते हैं कि ये समस्या आ रही है और आप जो है डायरेक्ट बेनिफिशियरी ट्रांसफ़र के थ्रू जो बच्चे का पैसा है उसके लाभ से वंचित हो सकते हैं। तो ये प्रविष्टियाँ आप शुद्ध करा करके लाएं। चलिए आगे चलते हैं। तीसरी समस्या दोस्तों ये आ रही कि यदि एसआर रजिस्टर में नाम, जन्म तिथि आदि गलत अंकित हो गई है, जैसे एक ही माता पिता के दो बच्चों की जन्म तिथि में एक साल से कम का अंतर होना। अब एक ही माता पिता के दो बच्चे हैं और एसआर रजिस्टर में एक वर्ष से कम बच्चों की जन्म तिथि है, समस्या तो आ ही गई। ऐसे समस्याएँ आपके सामने आती हैं कि दो भाई बहन हैं और उनके जो डेट ऑफ बर्थ है उसमें वन ईयर से भी कम का अंतर दिख रहा है, ये संभव नहीं है। तो समाधान इसका क्या है? DBT संबंधित कार्य के लिए एक अलग चेक एसआर रजिस्टर आप बना लीजिए। अब डायरेक्ट बेनिफिशियरी ट्रांसफ़र के लिए आप कर रहे हैं, ऑलरेडी आपके पास एक एसआर रजिस्टर तो है ही है, लेकिन एक और आप रजिस्टर बनाइए, उसका नाम आप दीजिए चेक एसआर रजिस्टर। ओके, बनाकर उसमें बच्चों के एसआर नंबर के साथ सही विवरण पर्याप्त उपलब्ध साक्ष्यों के आधार पर आप अंकित करिए और एसआर रजिस्टर में उसका रेफरेंस दे सकते हैं। अब आपने चेक एसआर रजिस्टर के नाम से नया रजिस्टर बनाया, उसमें जो उपयुक्त यथोचित साक्ष्य आपको किसी भी अभिभावक या माता-पिता ने बच्चों की जन्म तिथि के संबंध में प्रस्तुत किया, उसका उस साक्ष्य का छाया प्रति ले सकते हैं, विवरण ले सकते हैं और उसको वहाँ पे आप लिख लें, दर्ज कर लें और जो मूल अभिलेख है वहाँ पे उसका रेफरेंस आप दे सकते हैं। ठीक है, जो भी बच्चा है, जो भी अभिभावक है, ऐसी समस्या आ रही है तो आपको बिल्कुल वही चीज़ लिखना है जो कि साक्ष्यों के आधार पे प्रमाणिक हो, अपने मन से दोस्तों काम नहीं करना है। आगे चलते हैं। समस्या तीसरी, अगली समस्या ये है, पिछले वर्ष के रजिस्ट्रेशन से छूटे हुए बच्चे पोर्टल पर कैसे दर्ज करें। समाधान इसका ये है कि पिछले वर्ष के रजिस्ट्रेशन से छूटे हुए बच्चों का वर्तमान में जो कक्षा है वही आपको रखना है, किंतु उसका समस्त विवरण एसआर रजिस्टर में विवरण के अनुसार प्रेरणा पोर्टल पर आपको दर्ज भी करना है। फिर समस्या आ रही, क्या बच्चे का आधार न होने से उसका एडमिशन कर सकते हैं? हाँ, उसका आधार रजिस्ट्रेशन के बाद आप वेरीफाई कर सकते हैं और बाद में बनवा सकते हैं, किंतु यह ध्यान रहे, यदि आपने बच्चे को आधार कार्ड से बाद में वेरीफाई नहीं कराया तो उसे सत्र लाभ यानी DBT आदि की राशि प्राप्त नहीं होगी। अतः आपके यहाँ पंजीकृत प्रत्येक बच्चे का आधार अभी या DBT के लिए हंड्रेड परसेंट जरूरी है। दोस्तों, कुल मिलाकर के एडमिशन आप कर लीजिए, रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, जो भी अभिभावक आएँ बच्चों के साथ आएँ, एक शर्त ये रख लीजिए, एडमिशन कर ले रहे हैं लेकिन आपको इसका आधार कार्ड बनवाना है। आप स्थान उनको बता सकते हैं कि बीआरसी पे आप जाके बनवा लीजिए या कोई भी ग्राहक सुविधा केंद्र जो ग्रामीण अंचलों में होते हैं सीएससी, वहाँ पर भी वो अपना आधार कार्ड बनवा सकते हैं। लेकिन हंड्रेड परसेंट ज़रूरी है, क्योंकि अगर आधार कार्ड बच्चे का नहीं रहेगा तो उनके अभिभावकों को किसी भी सूरत में ये जो DBT का पैसा है दोस्तों नहीं मिलेगा। आगे चलते हैं। क्या बच्चे के आधार में गार्जियन का आधार लगा होने पर उसे ही बाद में या न्यू रजिस्ट्रेशन के समय वेरीफाई कराएँ? नहीं, बच्चे के माँ या पिता का ही आधार वेरीफाई होगा। लेकिन अगर बच्चे के माँ या बाप कोई नहीं है, जीवित ही नहीं है, तो उस स्थिति में आप ग्राम प्रधान या सभासद से इस आशय का प्रमाण पत्र ले लेंगे कि अमुक व्यक्ति इनका अभिभावक है, इनके माँ बाप नहीं हैं। उसके बाद ही उस गार्जियन का आधार आप वेरीफाई करेंगे और वो बच्चों का जो भी लाभ है उस गार्जियन के खाते में क्रेडिट होगा। और यहाँ पे टिप्पणी है, नोट, जो कि आपके लिए ये भी महत्वपूर्ण है, जब तक पिछले सेशन के सभी बच्चे आप वेरीफाई नहीं कर लेते हो, यानी डिलीट नहीं होंगे, आप नया नामांकन नहीं कर सकते। दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये लेटेस्ट अपडेट अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप इसे लाइक कर सकते हैं, चैनल पर कमेंट कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक जरूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जागरूक हो सके, उनको इसका फ़ायदा मिल सके। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching and listening. This is Prakash Dubey signing off.